नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। अगर आप भी H P S S C L T commission 2020 जो 20 दिसंबर को होने जा रहा है उसकी परीक्षा दे रहे हैं या फिर LT tet की परीक्षा देना चाहते हैं तो आपके लिए ये वाली वीडियो बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वाली वीडियो में हम 130 प्रश्नों को discuss करने जा रहे हैं जो पूरे के पूरे आपके जो परीक्षा है उसके आधार पर ही पूछे जाते हैं। ठीक वैसे ही हम 130 प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं और आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट इन 30 प्रश्नों को discuss करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देखते हैं प्रश्न संख्या एक। सबसे पहले है देखिए, वर्ण रत्नाकर किसकी रचना है। तो इसमें आप सब जानते हैं कि पहले के जो प्रश्न होते हैं वो आपके पूरे साहित्य और जो दूसरा आपका व्याकरण है वहाँ से पूछे जाते हैं। तो वर्ण रत्नाकर जो आदिकालीन जो कृतियाँ हैं देखिए वहाँ से ये पूछा गया है कि इसकी रचना किसने की है। तो वर्ण रत्नाकर जो इसके लेखक हैं देखिए वो हैं आपके विकल्प नंबर चार ज्योतिरीश्वर ठाकुर। रोड़ा कवि की कौन सी है? राउल बेल है, जबकि दामोदर शर्मा की उक्ति व्यक्ति प्रकरण है और राम सिंह की कौन सी कृति है देखिए पाहुड़ दोहा है। तो जो भी प्रारंभिक रचनाएं हैं वहाँ से पहला ही प्रश्न पूछा जाता है, ये आपको थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। अगला प्रश्न है देखिए, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? तो विकल्प हैं चंद्रधर शर्मा गुलेरी, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर एक चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो इन्होंने कहा था पुरानी हिंदी, और पुरानी हिंदी नाम ही दिया है, किसने दिया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने भी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या तीन, आदिकाल को चारणकाल की संज्ञा किसने दी है? जॉर्ज ग्रियर्सन, रामकुमार वर्मा, मिश्र बंधु या फिर एक और दो। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, एक और दो दोनों। जॉर्ज ग्रियर्सन ने भी कहा है और रामकुमार वर्मा ने भी चारणकाल की संज्ञा दी है। ठीक है, लेकिन इसके साथ ही साथ जो रामकुमार वर्मा है वो क्या कहते हैं, इसको संधिकाल भी कहते हैं। इन्होंने इनको दो भागों में डिवाइड किया है। ठीक है, अगला है देखिए, मालवी बोली किस अपभ्रंश की है? तो बोलियों से संबंधित भी हमने महत्वपूर्ण जो चीज़ें थी वो discuss की हुई है। अगर आपने बोलियों वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके उसको भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर तीन, शौरसैनी। ठीक है, तो शौरसैनी अपभ्रंश से कितनी बोलियां निकली हैं ये भी आपको पता होनी चाहिए, होना चाहिए, या कितनी उपभाषाएं निकली हैं वो भी आपको मालूम होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, साहित्य इतिहास लेखन में शुक्ल ने किस पद्धति को अपनाया है? तो देखिए साहित्य इतिहास लेखन की जो पद्धतियां हैं बहुत महत्वपूर्ण है, वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कि किसने वर्णानुक्रम पद्धति दी है, किसने विधेयवादी दी है और किसने वैज्ञानिक दी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो साहित्य इतिहास में शुक्ल के द्वारा पूछा गया है कि किस पद्धति को अपनाया गया था, तो वो थी विधेयवादी पद्धति। विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, सिद्धों में किसका स्थान सबसे ऊंचा माना जाता है? तो देखिए सिद्धों में जो सबसे ऊंचा स्थान था ये था लुईपा का, जबकि कण्हप्पा तो जो क्या थे ये सबसे ज़्यादा शिक्षित माने जाते थे, सबसे बड़े विद्वान माने जाते हैं। ठीक है, और कण्हप्पा को ही राहुल सांकृत्यायन ने क्या कहा है कि ये कवित्व में बेजोड़ थे। ठीक है, तो ये है। और शबरप्पा की जो प्रमुख रचना है वो है चर्यापद। और लुईपा की जो प्रमुख पंक्ति है देखिए वो कौन सी है, वो है कि का तरुवर पंचविडाल। कई बार परीक्षा में ये भी पूछी जाती है। तो सिद्धों में सबसे ऊंचा स्थान किसका माना जाता है, लुईपा का ही माना जाता है। बीजक का संबंध किससे है? तो देखिए बीजक महत्वपूर्ण प्रश्न है वैसे और सिंपल भी है, तो इसका संबंध है कबीरदास जी से। ठीक है, इसमें तीन चीज़ें कौन कौन सी थी, साकी, सबद और रमैनी। अगला प्रश्न है देखिए, कबीर की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा है? तो कबीर से ही संबंधित प्रश्न है ये भी। कबीर की भाषा को जो पंचमेल खिचड़ी कहा है देखिए ये कहा है डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी ने। ठीक है, और आचार्य शुक्ल ने क्या कहा है इनको, सदुकड़ी भाषा कहा है, जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी इनको वाणी का डिक्टेटर कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कौन सी रंजन रचना मंझन की है? तो ये है देखिए मधुमालती। इसके बारे में हमने पिछले कल अपना एक लेक्चर तैयार किया था, जो भी हमारी सूफी काव्यकृतियाँ हैं उसको आप देख सकते हैं। जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है इकाई दो के नाम से, वहाँ पर हमने इसको डिस्कस किया हुआ है कि कौन इसका नायक है, कौन नायिका है और किसके द्वारा ये लिखी गई है। अगला प्रश्न देखिए, आलवार संतों के आराध्य देव कौन हैं? तो आलवार तो ये क्या थे, वैष्णव थे। विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा विष्णु। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अजगर करे ना चाकरी पंछी करे ना काम पंक्ति किसकी है? संपूर्ण पंक्ति इस तरीके से ही है, अजगर करे ना चाकरी पंछी करे ना काम, दास मलुका कह गए सबके दाता राम। तो मलूक दास इसकी क्या है, सही उत्तर होगा इसका। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पदावली किसकी रचना है? तो पदावली जो रचना है देखिए ये किसकी है, विद्यापति की है। ठीक है ना, और इसकी भाषा क्या है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, कौन सी रचना प्रबंध काव्य नहीं है? जानकी मंगल, रामचरितमानस, रामलला नच्छू या फिर गीतावली। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर चार गीतावली। बाकी तीनों के तीनों इनके क्या हैं, प्रबंध काव्य हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, बिहारी किस काव्यधारा के कवि हैं? तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको पता होना चाहिए कि कौन रीति सिद्ध है, कौन रीति मुक्त है, कौन रीति बद्ध है। जो भी मुख्य मुख्य हैं उनको आपने याद एक बार ज़रूर कर लेना है। तो बिहारी का जो संबंध है देखिए ये थे रीति सिद्ध कवि। अगला प्रश्न है, रीतिकालीन वीर कवि हैं। तो रीतिकाल में वीरता परक जो रचनाएं रची हैं वो रची गई हैं भूषण के द्वारा। तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, रस रहस्य किसकी कृति है? तो ये भी आपके जो रीतिकालीन कवि हैं किसके द्वारा रची गई है, रस रहस्य कुलपति मिश्र के द्वारा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, इनकी रचना कई बार इसको प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है।
भिखारी दास की महत्वपूर्ण जो रचना है वो देखिए वो है काव्य निर्णय, चिंतामणि की कवि कुल कल्पतरु और देव की तो बहुत सारी हैं, ठीक है, जैसे भाव विलास, रस विलास एटसेट्रा एटसेट्रा। नेक्स्ट है देखिए, अष्टछाप के किस कवि को पुष्टिमार्ग का जहाज कहा जाता है? तो पुष्टिमार्ग का जहाज किसको कहा जाता है? देखिए कहा जाता है सूरदास जी को। और किसने कहा था ये? ये विट्ठलनाथ ने कहा था, सॉरी वल्लभाचार्य ने कहा था। नेक्स्ट देखिए, अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणा लीन पंक्ति किसकी है? तो ये है देखिए देव की। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, हिंदी नई चाल में ढली कथन किसका है? तो हिंदी नई चाल में ढली, सबसे पहली बात तो ये कब की बात है? अठारह सौ तिहत्तर, ठीक है, और ये कहा है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने, विकल्प नंबर चार। अगला है देखिए, देवरानी जेठानी की कहानी किस विधा की रचना है? तो ये है उपन्यास, किसका है? पंडित गौरीदत्त का। विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, उपन्यास शब्द का प्रथम प्रयोग भारतेंदु ने किस रचना के लिए किया था? तो भारतेंदु ने उपन्यास शब्द का जो प्रयोग किया था सबसे पहले ये मालती के लिए किया था और ये इनकी अधूरी उपन्यासिक कृति मानी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, हिंदी प्रदीप के संपादक कौन थे? तो जितने भी हमारे समाचार पत्र हैं या पत्रिकाएं हैं वहाँ से भी एक आधा प्रश्न LT tet या LT commission में पूछा जाता है, तो वहाँ से भी आपको जो जो भी महत्वपूर्ण पत्रिकाएं हैं उनको याद करना बहुत ज़रूरी है। हिंदी प्रदीप पूछा गया है तो देखिए यह है बालकृष्ण भट्ट की। प्रताप नारायण मिश्र की कौन सी है? यह आपकी प्रताप नारायण मिश्र की ब्राह्मण है, जबकि प्रेमघन की कौन है? देखिए इनका है आनंद कादम्बिनी, राजा लक्ष्मण सिंह की प्रजा हितैषी, ठीक है, तो इनको भी आपने याद रखना है। सत्यार्थ प्रकाश रचना किसकी है? ये दयानंद सरस्वती की अठारह सौ चौहत्तर में लिखी गई है ये, ठीक है, तो इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट है देखिए, नाथ साहित्य में आदिनाथ की संज्ञा किसे दी गई है? तो आदिनाथ किसको कहा जाता था? ये कहा जाता था शिव को। विकल्प नंबर एक इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, भारतेंदु मंडल के कवि नहीं हैं। तो देखिए भारतेंदु मंडल के जो कवि नहीं हैं वो हैं आपके बाल मुकुंद गुप्त जी, ठीक है, बाकी सब के सब क्या हैं? भारतेंदु मंडल के कवि हैं। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, उद्धव शतक के रचनाकार कौन हैं? तो उद्धव शतक के जो रचनाकार हैं देखिए ये है जगन्नाथ दास रत्नाकर और इनका उपनाम क्या है? जकी के नाम से भी इनको जाना जाता है, ठीक है, विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। अगला है, एक भारतीय आत्मा के नाम से किसे जाना जाता है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है देखिए वो है माखनलाल चतुर्वेदी। तो माखनलाल चतुर्वेदी की जो प्रमुख कृतियां हैं उनके बारे में भी पूछा जाता है और इनकी जो महत्वपूर्ण कविता है देखिए पुष्प की अभिलाषा, उससे भी रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, धिक जीवन जो पाता ही आया है विरोध पंक्ति किस रचना की है?
तो देखिए इस वाले प्रश्न में बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या है कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये वाली पंक्तियाँ किसकी हैं, सरोज स्मृति की हैं, जबकि ये वाली जो पंक्तियाँ हैं ये है आपकी राम की शक्ति पूजा से। विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए मानसरोदक खंड किस रचना में है? तो देखिए मानसरोदक जो खंड है ये है पद्मावत में, और पद्मावत में कुल कितने खंड हैं देखिए सत्तावन खंड हैं। ठीक है, और पृथ्वीराज रासो में जो खंड हैं उनको क्या कहा जाता है, समय कहा जाता है। ठीक है, अगर हम साकेत की बात करें तो इसकी रचना किसने की है, देखिए मैथिली शरण गुप्त ने 1931 में, और कामायनी जयशंकर प्रसाद का, और इसमें पंद्रह सर्ग हैं। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए मृदुला गर्ग को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? तो देखिए मृदुला गर्ग को जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है वो मिला है विकल्प नंबर एक मिलजुल मन पर, और यह इनका उपन्यास है। ठीक है, और इस पर जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है देखिए ये मिला है वर्ष 2013 में। अगला प्रश्न है देखिए राहों के अन्वेषी किन्हें कहा जाता है? तो ये कहा जाता है तार सप्तक के कवियों को, और किसने कहा था ये? ये कहा था सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी ने। और तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? ये हुआ था 1943 में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए पंत का बाल्यकाल का नाम क्या है? तो पंत का जो बाल्यकाल का नाम था देखिए वो था गोसाई दत्त। ठीक है, अन्य जो नाम है ये किसके हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है हालावाद के प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो ये प्रश्न भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। तो ये है हरिवंश राय बच्चन जी हालावाद के प्रवर्तक। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रगतिवाद का सैद्धांतिक आधार क्या है? तो देखिए प्रगतिवाद का जो सैद्धांतिक आधार है यह है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही होगा, क्योंकि जो आपका द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है ये किसके अंतर्गत आता है, मार्क्सवाद के अंतर्गत। और कहा यह जाता है कि साहित्य के क्षेत्र में क्या है जो प्रगतिवाद है, और राजनीति के क्षेत्र में वही क्या है, मार्क्सवाद है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए श्वानों को मिलता दूध भात बच्चे भूखे अकुलाते हैं पंक्ति किसकी है? तो ये वाली जो पंक्तियां हैं देखिए ये हैं दिनकर जी की। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना किस सप्तक के कवि हैं? तो देखिए सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जो हैं ये हैं तीसरा सप्तक के कवि, और तीसरा सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए हम पंछी उन्मुक्त गगन के मिट्टी की बारात किसकी रचनाएं हैं? तो ये जो रचनाएं हैं देखिए ये हैं शिव मंगल सिंह सुमन की। और शिव मंगल सिंह सुमन किस वाद के कवि हैं या किस काव्यधारा के अंतर्गत ये आते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं मालूम तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं पता करके। चलिए अगला प्रश्न देखिए ब्रह्मराक्षस और भूल गलती किसकी कृतियां हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं ये, और परीक्षा में इनसे रिलेटेड प्रश्न कई बार पूछा जाता है।
ठीक है, तो ये है मुक्तिबोध जी की, विकल्प नंबर तीन। अगला प्रश्न है देखिए, बस बहुत हो चुका रचना किसकी है? मोहनदास नैमिष राय, जयप्रकाश कर्दम, टाक भौरे या फिर ओम प्रकाश वाल्मीकि। तो जितने भी नाम यहाँ पर चार लिखे रखे गए हैं देखिए, ये चारों के चारों क्या हैं आपके, जो भी दलित लेखक हैं ये, है ना। तो ये जो बहुत बस बहुत हो चुका जो काव्यकृति है ये किसकी है? ये है ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की, विकल्प नंबर चार इसका क्या है, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, उदंत मार्तंड की पत्रिका थी, तो ये किस तरीके की थी? दैनिक थी, साप्ताहिक थी, पाक्षिक थी या फिर मासिक थी? प्रथम तो ये थी ही थी, ठीक है, लेकिन इसका रूप क्या था? तो ये था साप्ताहिक, विकल्प नंबर दो। अगला प्रश्न है देखिए, अनघ किसका गीति नाट्य है? एक चीज़ तो ये है कि अनघ क्या है, गीति नाट्य है, नाटक नहीं है। और दूसरी बात यह है कि ये किसका है, तो अनघ जो नाटक है देखिए यह है मैथिली शरण गुप्त जी का। अगला प्रश्न है देखिए, कविता क्या है, किसका निबंध है? तो कविता क्या निबंध है, यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। नेक्स्ट है देखिए, कौन रसवादी आलोचक हैं? डॉक्टर नगेंद्र, नंदुलारे वाजपेयी या फिर शुक्ल। तो रसवादी जो आलोचक हैं देखिए ये हैं डॉक्टर नगेंद्र, जबकि नंद दुलारे वाजपेयी को माना जाता है स्वच्छंदतावादी या सौष्ठववादी आलोचक। क्लियर है। नेक्स्ट है, सदाचार की ताबीज किसका निबंध है? तो यह है हरिशंकर परसाई जी का, ठीक है। और हरिशंकर परसाई जी को माना जाता है एक प्रमुख व्यंग्यकार के रूप में इनको जाना जाता है। नेक्स्ट है देखिए, लालटीन की छत के रचयिता कौन है? तो लालटीन की छत ये क्या है, निर्मल वर्मा का उपन्यास है, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, रहन पर रघु किस उपन्यास, किसका उपन्यास है? तो रहन पर रघु जो उपन्यास है देखिए यह है काशीनाथ सिंह जी का, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, वैश्य जीवन से संबद्ध उपन्यास है। तो वैश्य जीवन से संबंधित जो प्रेमचंद का उपन्यास है देखिए वो है सेवा सदन, ठीक है। तो इसका जो अन्य नाम है वो कौन सा है? बाजारे हुस्न, उर्दू जो नाम है इसका, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, प्रेमचंद की कौन सी कृति अंग्रेजों ने जब्त कर ली थी? तो प्रेम के प्रेमचंद की जो कृति थी देखिए ये थी सोजे वतन, जो देशभक्ति की भावना के कारण ही इसको क्या किया गया था, जब्त कर लिया गया था। और इसी में इनकी जो सबसे प्रमुख जो देशभक्ति की कहानी है वो है दुनिया का सबसे अनमोल रतन, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, प्रेमचंदोत्तर युगीन उपन्यासकार नहीं है, विष्णु प्रभाकर, जिनेंद्र उग्र या फिर अज्ञेय। तो प्रेमचंदोत्तर पूछा गया है देखिए, तो ये है पांडे बेचन शर्मा उग्र। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भीष्म साहनी और यशपाल किस विचारधारा से थे? तो ये थे मार्क्सवादी विचारधारा से। विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, अरस्तु ने विषादांत या जिसको कहते हैं दुखांत नाटक के कितने अंग माने हैं? तो अरिस्टोटल मानते थे विषादांत नाटक के छह अंग, ठीक है। कौन कौन से हैं इनको भी आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, कार्नेलिया किस नाटक की पात्र है? तो कार्नेलिया के गीत आपने शायद बचपन में पढ़े होंगे, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक, चंद्रगुप्त। नेक्स्ट प्रश्न है, अग्निलीख किसकी कृति है?
तो दुष्यंत कुमार हैं, भारत भूषण अग्रवाल हैं, सियाराम शरण गुप्त या फिर सुमित्रा नंदन पंत। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है भारत भूषण अग्रवाल। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो मनाया जाता है यह आपका 10 जनवरी। 14 सितंबर को क्या होता है, यह हमारा जो भारतवर्ष में मनाया जाता है हिंदी दिवस। 5 जून को वन महोत्सव, ठीक है, और 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस जो आज के दिन है। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, हिंदी का पाणिनि किसे कहा जाता है? तो हिंदी का पाणिनि कहा जाता है कामता प्रसाद गुरु को, जबकि प्राकृत का पाणिनि किसको कहा जाता है? हेमचंद्र को। रामदहिन मिश्र, इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो है प्रवेशिका हिंदी, हिंदी व्याकरण से ही रिलेटेड है ये भी। ठीक है, तो हिंदी का पाणिनि किसको कहा जाता है? कामता प्रसाद गुरु जी को। नेक्स्ट है, खड़ी बोली का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो ये है अमीर खुसरो को माना जाता है खड़ी बोली का प्रथम कवि। नेक्स्ट देखिए, प्रिय प्रवास में कुल कितने सर्ग हैं? तो प्रिय प्रवास में कुल जो सर्ग हैं ये हैं सत्रह सर्ग। क्लियर है। और प्रिय प्रवास किसकी रचना है? हरिऔध की रचना है। कब रची गई है ये भी पूछा जाता है। और पहला महाकाव्य ये माना जाता है खड़ी बोली हिंदी का। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, रूपवादी पूरा बल किस पर देते हैं? तो ये वाले प्रश्न को हमने अच्छे से discuss किया हुआ भी था, जो हमारे पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत हमने दो लेक्चर तैयार किए थे, वहाँ पर हमने इन चीज़ों को discuss किया हुआ है। तो ये मानते थे पूरा का पूरा बल किसको देते थे ये पाठ पर। ठीक है, विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा? सही होगा। नवशास्त्रवाद के प्रवर्तक कौन थे? तो देखिए नवशास्त्रवाद के जो प्रवर्तक हैं ये हैं हॉरेस। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, गुलामी मृत्यु से भी भयावह है, यह कथन किसका है? तो देखिए ये कथन कहा था प्लेटो ने, और प्लेटो की जो प्रमुख रचना है देखिए रिपब्लिक, उसमें इन्होंने ये बात कही हुई है। क्लियर है ना। नेक्स्ट है देखिए, द मीनिंग ऑफ मीनिंग पुस्तक किसकी है? कॉलरिज, रिचर्ड्स, इलियट या फिर क्रोचे। तो ये रचना है आई ए रिचर्ड्स की। ठीक है, और आई ए रिचर्ड्स का जन्म कब हुआ था? ये हुआ था अठारह सौ तिरानवे में। ठीक है ना। नेक्स्ट है देखिए, अरस्तु के पेरीपोइटिक्स में कितने अध्याय और पृष्ठ हैं? तो देखिए अध्याय हैं इसमें छब्बीस और पृष्ठ कितने हैं? पचास। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनेकार्थता एम्बिग्विटी को काव्य भाषा का प्राण तत्व किसने माना है? तो इस वाले प्रश्न को भी हमने अच्छे से उस वक्त discuss किया हुआ था। आप चाहें तो एक बार फिर से जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के ऊपर लेक्चर तैयार किए हैं उनको देख सकते हैं। H P L T commission के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट है बनी हुई है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, एम्बिग्विटी को काव्य भाषा का जो प्राण तत्व मानते हैं वो मानते हैं एम्पसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन प्रतीकवादी नहीं है? तो देखिए प्रतीकवादी जो नहीं है वो है डी एच लॉरेंस। तो ये क्या है? ये है बिंबवादी। विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा? सही होगा। जबकि प्रतीकवाद के जो प्रथम प्रयोक्ता माने जाते हैं वो है विलियम बटलर येट्स। ठीक है, और स्टीफन जॉर्ज और मलारमे, ये दोनों क्या हैं? प्रतीकवादी हैं। ठीक है ना। और इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है लॉरेंस, ये है बिंबवादी। नेक्स्ट है देखिए, टेंडर का सही अर्थ क्या है? तो ये आपके पारिभाषिक शब्द हैं।
यहाँ से आपने क्या करना है, जितने भी मैंने इससे इससे पहले जो पारिभाषिक शब्दों, शब्दावली के लिए भी एक लेक्चर बनाया था कि आपको पारिभाषिक शब्द कहाँ कहाँ से मिल सकते हैं और किन पुस्तकों से आप इजीली उनको पढ़ सकते हैं। मैंने बताया था आपको कि एच जी पब्लिकेशन का जो व्याकरण है, जो व्याकरण भारती है, वो बहुत बेहतरीन है आपके पारिभाषिक शब्दावली को समझने के लिए। तो देखिए टेंडर का जो सही अर्थ है वो है आपका निविदा। संविदा का मतलब है आपका जो कॉन्ट्रैक्ट, हम बोलते हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट लिया गया है तो उसका मतलब क्या है, संविदा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए डिस्टिंक्ट का अर्थ बताना है आपने। तो डिस्टिंक्ट का मतलब होता है सुस्पष्ट करना। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए सर्कल। तो पिछली बार सर्कुलर पूछा गया था इसलिए मैंने उससे रिलेटेड ही रखा है। तो सर्कल का मतलब क्या था, सर्कल का मतलब है परिमंडल, जबकि सर्कुलर का मतलब था परिपत्र। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर एक। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए अपग्रेड। अपग्रेड करना इस किसी चीज़ को, है ना, तो उसको कहते हैं उन्नयन। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए डेजिग्नेशन। तो डेजिग्नेशन का होता मतलब औहदा या पदनाम। ठीक है, नेक्स्ट है प्रोटोकॉल। तो ये रिपीटेड ही है, तो इसका मतलब होता है नयाचार। विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए दोहा और रोला छंद के मेल से क्या बनता है। तो दोहा और रोला छंद के मिलने से बन जाता है आपका कुंडलियाँ। ठीक है, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है संकेतित अर्थ का बोध कराने वाले व्यापार को क्या कहते हैं, अभिधा, लक्षणा या फिर व्यंजना। तो इसको कहा जाता है देखिए अभिधा। शब्द शक्ति से रिलेटेड भी प्रश्न पूछा जाता है, इनकी आपने व्याख्या याद कर लेनी है। कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि व्यंजना के कितने भेद हैं या कितने भाग हैं, तो वो है दो। ठीक है, शायद ये प्रश्न रिपीट हुआ था पहले। नेक्स्ट है देखिए अर्थालंकार नहीं है। तो देखिए अर्थालंकार कौन सा इसमें से नहीं है, तो इसमें से अर्थालंकार जो नहीं है देखिए वो है आपका वक्रोक्ति। ये किसके अंतर्गत आता है, शब्दालंकार के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है संचारी भावों की संख्या कितनी है, तो संचारी भावों की संख्या मानी गई है तैंतीस। नेक्स्ट प्रश्न है साधारणीकरण का सिद्धांत किसने दिया है। तो देखिए साधारणीकरण का जो सिद्धांत दिया ये दिया है भट्टनायक ने। विकल्प नंबर दो सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए उप उपरूपक के कितने भेद हैं। देखिए रूपक के भेद हैं दस, जबकि उपरूपक के भेद हैं अठारह। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए देवासुर में कौन सा समास है। तो देखिए समासों के ऊपर भी हमने एक पूरा का पूरा लेक्चर तैयार किया हुआ है, हिंदी व्याकरण के नाम से प्लेलिस्ट है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो देवासुर में समास जो है देखिए वो है आपका द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास की पहचान मैंने आपको बताई थी कि जहाँ पर विग्रह करने पर बीच में क्या आ जाए और आ जाए, या फिर जिसके बीच में योजक चिन्ह लगा हो उसको कहते हैं द्वंद्व समास। लेकिन यहाँ पर द्वंद्व समास की जो पहचान है वो योजक चिन्ह के जरिए नहीं हो सकती, इसलिए हमें इसका विग्रह ही करने पड़ेगा, देवता और असुर। तो जहाँ पर भी और लगे बीच में तो उसमें कौन सा समास होता है, द्वंद्व समास होता है। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होना है। द्विगु समास मतलब जहाँ पर जो पूर्व पद होता है वो क्या होता है, संख्यावाचक विशेषण होता है, उसमें द्विगु समास होता है। तत्पुरुष समास में क्या हो जाता है आपका, जो उत्तर पद प्रधान होता है। अव्ययीभाव समास में आपका प्रथम पद प्रधान होता है। क्लियर है? तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट है देखिए, जिस समस्त पद का कोई भी पद प्रधान ना हो बल्कि समस्त पद पर किसी तीसरे अर्थ का प्रकट करे, उसमें कौन सा समास होता है? तो देखिए, जो तीसरे अर्थ को प्रकट करता है उसको कहते हैं बहुव्रीहि समास। जैसे दशानन है ना, दशानन का मतलब हुआ दस सिर वाला, लेकिन वो किसी तीसरे व्यक्ति के लिए एक तरीके से कहा जाता है। कौन है वो तीसरा व्यक्ति? वो है रावण। ठीक है, तो इस तरीके से जहाँ पर जो सामान्य अर्थ है उसको प्रकट ना करते हुए क्या करते हैं, किसी तीसरे अर्थ के लिए जो रूढ़ हो गया है उसको कहा जाता है, और वही होता है आपका बहुव्रीहि समास। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, देवोपासना में कौन सी संधि है? तो देखिए, संधियों को भी हमने अच्छे से discuss किया हुआ है और बहुत सिंपल सी ट्रिक है इसकी कि आपने किस तरीके से इसको पहचानना है। देखिए, बीच में ओ की मात्रा लगी है तो इसका मतलब है इसमें गुण संधि है। ए और ओ की मात्राएं बीच में आपको दिख जाए, that means कि वहाँ पर क्या है, गुण संधि है। और ये कैसे ओ बनता है, देव जमा उपासना, ओ के बाद अगर उ हो तो उसका ओ हो जाता है। ये सारी चीज़ें भी हमने discuss की हुई है, आप चाहें तो इनको भी संधियों वाली वीडियोज़ में चेक कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, नयन का संधि विच्छेद होगा। तो नयन का जो सही संधि विच्छेद होगा देखिए वो होगा ने जमा अन, विकल्प नंबर तीन। क्लियर है। नेक्स्ट है, दंत्य ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो जिन ध्वनियों का उच्चारण क्या होता है, दांतों से किया जाता है या जीभा स्पर्श करे दांतों को, ठीक है, उनको कहते हैं द्वंत्य दंत्य ध्वनियाँ। तो दंत्य ध्वनियाँ जो हैं देखिए ये है विकल्प नंबर दो, त, थ, स और न। ठीक है, तो इसकी जो ट्रिक भी है वो भी हमने अच्छे से discuss की हुई है। नेक्स्ट देखिए, उसने मुझसे कहा कि वह स्कूल नहीं आएगा, कौन सा वाक्य है? संयुक्त, सरल, विस्मयकारी या फिर मिश्र वाक्य। तो देखिए ये वाला वाक्य जो है ये है मिश्र वाक्य। मिश्र वाक्य क्या होते हैं, जहाँ पर पहला वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित होता हो तब कंप्लीट होता है वो। देखिए पहले इसमें एक वाक्य है कि उसने मुझसे कहा, हमें पूरी जानकारी नहीं है कि उसने क्या कहा, बीच में की लग गया, जब हम उसने की जोड़ दिया तो की से हम पहचान लेते हैं कि ये क्या है, मिश्र वाक्य है। और ये जो पहला पहली चीज़ है ये दूसरी चीज़ पर क्या है, एक तरीके से आश्रित है। हम उत्सुक हैं जानने के लिए कि उसने क्या कहा। ठीक है, उसने मुझसे कहा कि वह स्कूल नहीं आएगा, तब जाके ये क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। इसको कहते हैं मिश्र वाक्य। क्लियर है ना। नेक्स्ट है देखिए, निज का भाववाचक है, निजी, निजत्व, निजता या फिर निजिक। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर दो, निजत्व या निजता भी हो सकता है, लेकिन करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, निजत्व। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, स्त्रीत्व में कौन सी संज्ञा है?
स्त्रीत्व। तो स्त्रीत्व में भी आपकी कौन सी संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा ही है। ठीक है, अगर हम स्त्री की बात करें सिंपली तो वो क्या है? जातिवाचक संज्ञा होगा। ठीक है, अगर राधा की बात करें तो राधा क्या है? हालांकि है वो स्त्री, लेकिन वो क्या है? स्त्री उसकी जाति है, लेकिन वहां पर राधा के लिए वो चीज़ कही गई है तो वो क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं वाक्य में पर कौन सा कारक है? तो देखिए कारक के कितने भेद होते हैं ये भी पता होना चाहिए, और इनके जो कारक चिन्ह हैं, जो विभक्ति चिन्ह होते हैं इनके, उसके बारे में भी पता होना चाहिए। तो पर किस में आता है? देखिए अधिकरण में आता है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर एक, अधिकरण। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ज्योति रोती है वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो देखिए क्रिया दो तरीके की ही है, सकर्मक और अकर्मक। ठीक है, यहाँ पर इस वाक्य में ये दो चीज़ें ही हमने देखनी है, बाकी चीज़ों को अभी हम discuss नहीं करेंगे। ठीक है, अकर्मक और सकर्मक। तो अकर्मक का मतलब होता है जहाँ पर आपने स्वयं से ये प्रश्न करना है वाक्य को पढ़ने के पश्चात कि ज्योति क्या रोती है या किसे रोती है, तो हमें इसका उत्तर नहीं मिल रहा है। अगर हमें इसका उत्तर मिलेगा तो क्या होगा? सकर्मक होगा। अगर नहीं मिलता है तो वो अकर्मक होती है। ये कुछ एक ट्रिक्स हैं, ये भी आपको पता होनी चाहिए क्रिया को समझने की। तो यहाँ पर देखिए ज्योति किसको रोती है, क्या रोती है, कोई पता नहीं है। ठीक है, तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा अकर्मक क्रिया। ठीक है, जैसे इसका एक और उदाहरण मैं देता हूँ आपको, जैसे राधा गाती है। ठीक है, राधा क्या गाती है कोई पता नहीं चल रहा है, है ना। हो सकता है गाना गा रही हो, रैप गा रही हो या कुछ और गा रही हो। अगर इस तरीके से हो कि राधा गाना गाती है, गाना बीच में लग गया तो मतलब क्या है कि वो सकर्मक है। अगर गाना नहीं है तो सिंपली राधा गाती है लिखा गया है तो उसका मतलब है कि वहाँ पर क्या है, अकर्मक क्रिया है। तो इसलिए इस वाले वाक्य में भी क्या होगा, अकर्मक क्रिया होगी। नेक्स्ट देखिए, सर्वनाम के कितने भेद हैं? तो सर्वनाम के भेद होते हैं छह भेद। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, क्रिया का मूल रूप क्या है? तो क्रिया का जो मूल रूप है देखिए वो होता है आपका धातु। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, जो इस लोक से संबंधित हो उसके लिए एक शब्द क्या है? अलौकिक, भौतिक, ऐहिक या फिर दैहिक। तो इस लोक से जो संबंध रखता हो उसे कहते हैं ऐहिक। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, बिना घर का के लिए एक शब्द है, अनाथ, अनिकेत, अनिग्रह या फिर अनाहत। तो देखिए बिना घर का जो होता है उसको कहते हैं अनिकेत, विकल्प नंबर दो। नेक्स्ट है, धरती का पर्यायवाची है, चंचला, सरसा, विपुला या फिर अचला। तो इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर चार, अचला। तो देखिए पर्यायवाची, विलोम शब्द और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये भी आपको इसमें पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है देखिए, पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो देखिए पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ जो होता है ये होता है लाभ ही लाभ होना। अगर इस तरीके से पूछा जाता कि पौ फटना का अर्थ क्या होता है, तो पौ फटना होता है सुबह होना, विकल्प नंबर चार तब होना था उत्तर इसका। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि पौ बारह होना मतलब लाभ ही लाभ होना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कॉट रेड हैंडेड मुहावरे का हिंदी मीनिंग क्या है? तो इसका मतलब होता है रंगे हाथ पकड़ना, विकल्प नंबर चार। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, गाल बजाना, तो गाल बजाने का मतलब है डींग हाँकना, ठीक है। नेक्स्ट है, सिफारिश किस भाषा का शब्द है? तो सिफारिश जो शब्द है देखिए ये आपका फारसी भाषा का शब्द, क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए, मृदुल का विलोम शब्द क्या है? मृदुल का उल्टा रुक्ष, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द बहुवचन है? तो बहुवचन जो शब्द है इनमें से वो है प्राण, ठीक है। हम कहते हैं ना उसके प्राण निकल गए, या ऐसा कहते हैं कि प्राण निकल गया, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें क्या हैं, एक वचन में ही है। प्राण क्या है, बहुवचन में ही हमेशा प्रयुक्त होता है, ठीक है। निर्वाह में उपसर्ग कौन सा है? तो देखिए इसमें जो उपसर्ग है वो आपका नी उपसर्ग, ठीक है, विकल्प नंबर ए। नेक्स्ट है, किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? तो उपसर्ग जिसमें नहीं है वो कौन सा है आपका, देखिए वो है ओढ़ना, विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, घनाक्षरी छंद है। घनाक्षरी कैसा है, मात्रिक है, वार्णिक है या फिर मिश्र है? तो देखिए घनाक्षरी जो छंद है ये आपका वार्णिक छंद। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है बाल्यावस्था के व्यवहार का, गर्भकालीन अवस्था से परिपक्व अवस्था तक का। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो, गर्भकालीन अवस्था से परिपक्व अवस्था तक का, ठीक है। जो आपका शिक्षा शास्त्र है देखिए बाल मनोविज्ञान है, वहां से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। निम्न में से किसने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो देखिए ये जो सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ये किया था बंदूरा और वॉल्टर्स, विकल्प नंबर तीन इसका क्या होना था, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया है? तो इसका जो सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, गुथरी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, पठन अक्षमता क्या कहलाती है? तो अक्षमता वाले चैप्टर से भी एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, ये भी आपने देख लेना है। तो पठन से रिलेटेड है तो वो है डिसलेक्सिया, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, शिक्षा को सार्थक कब माना जाता है? जब शिक्षा क्या हो, छात्र केंद्रित हो। अगला प्रश्न है, बच्चों की सामाजिक विकास में किसका विशेष महत्व होता है? यहाँ होगा बच्चों के सामाजिक विकास में किसका विशेष महत्व है, तो यह है खेलों का, विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, हंटर आयोग कब बना? तो ये बना था अठारह सौ बयासी में, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, ओपन बुक परीक्षा का महत्वपूर्ण पहलू क्या है? छात्र गंभीर रहते हैं, कक्षा में छात्रों की उपस्थिति को बढ़ाता है या परीक्षा से संबंधित चिंताएं कम करता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर तीन, परीक्षा से संबंधित चिंताएं कम करता है। अगला है, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम किससे संबंधित है?
ये है विकल्प नंबर चार, तत्परता से। ठीक है, तत्परता मतलब सदैव किसी हर चीज़ को करने के लिए तैयार रहना एक तरीके से, तो वही है सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम। नेक्स्ट है, सृजनात्मकता सामान्यतः किससे संबंधित है? यह है अपसारी चिंतन से। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, म्याड़ घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो ये एच पी जी के वाले पोर्शन से थोड़े से प्रश्न आपके लिए रखे गए हैं। तो जो म्याड़ घाटी है देखिए, ये है आपके लाहौल स्पीति में। विकल्प नंबर दो इसका क्या होना था, सही उत्तर है। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे ऊंचा गांव कौन सा है? तो कीपर है, काजा है या छितकुल या फिर कॉमिक। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, कॉमिक। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष थे। तो देखिए विधानसभा अध्यक्ष पूछा गया है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा जयवंत राम। ठीक है, जबकि जो करम सिंह थे ये थे दूसरे। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश में नया पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो नया जो पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ था ये हुआ था 1994 में। क्लियर है, विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अंगूरों की भूमि हिमाचल के किस जिले में है? तो देखिए अंगूरों की घाटी किसे कहा जाता है? रिब्बा को कहा जाता है। तो रिब्बा कहाँ पर है? देखिए किन्नौर में है। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होना था, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, कामधेनु हितकारी मंच हिमाचल प्रदेश में कहाँ गठित किया गया है? तो ये लड़बड़ोल मंडी, नमहोल बिलासपुर, अर्की सोलन या कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, नमहोल बिलासपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, जिला स्तरीय खेड़ मेला हिमाचल प्रदेश में कहाँ आयोजित होता है? तो एक बात तो तय है कि ये मंडी में ही होता है। मंडी के किस स्थान पर होता है? देखिए गोहर मंडी, सुंदरनगर या फिर जोगिंदर नगर या फिर करसोग में। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए गोहर मंडी में। ठीक है, विकल्प नंबर एक। नेक्स्ट है देखिए, गोपालपुर चिड़ियाघर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो यह है कांगड़ा में। विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मोहना हिमाचल के किस जिले का लोकगीत है? तो मोहना जो लोकगीत है देखिए ये है बिलासपुर का। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, इंद्रासन घाटी हिमाचल के किस जिले में है? तो देखिए इंद्रासन जो घाटी है ये आपका डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, चालुक्य वंश की राजधानी कहाँ थी? हिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए हैं। तो हिस्ट्री के जो प्रश्न है देखिए ज़्यादा डीप नहीं पूछे जाते हैं, जो जो भी प्रमुख घटनाएं या प्रमुख प्रमुख चीज़ें हैं वो आपने देखनी है। चालुक्य वंश की जो राजधानी थी ये थी वातापी में, विकल्प नंबर एक। नेक्स्ट है 122, माउंट आबू के दिलवाड़ा मंदिरों का निर्माण किसने किया? तो यहाँ पर दिलवाड़ा हो गया है, तो इसको आपने ठीक कर लेना है। दिलवाड़ा मंदिरों का निर्माण किसने किया था? ये किया था सोलंकियों ने। विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, इब्न बतूता भारत किसके शासनकाल में आया था? तो इब्न बतूता जो भारत आया था देखिए ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, ताजुके जहांगीरी किसकी पुस्तक है? तो, तो ताजुके जहांगीरी पुस्तक है देखिए यह है जहांगीर की ही। विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम आने वाले यूरोपीय कौन थे? तो भारत में सर्वप्रथम आने वाले जो यूरोपीय थे देखिए वो थे आपके पुर्तगाली। ठीक है, विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया है? तो देखिए यहाँ पर पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया है, न कि देश का। ठीक है, तो पाकिस्तान शब्द का जो पहला प्रयोग किया है ये किया है चौधरी रहमत अली के द्वारा। विकल्प नंबर चार will be the right answer. Next प्रश्न है देखिए, सही वर्तनी आपने देखनी है। इंग्लिश से रिलेटेड भी आपके एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए। अथॉरिटी की स्पेलिंग पूछी गई यहाँ पर, तो अथॉरिटी की जो सही स्पेलिंग है देखिए A U T H O R I T Y, विकल्प नंबर दो। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन केंद्र सरकार का पहला विधि अधिकारी होता है? तो ये होता है आपका देखिए महान्यायवादी, और महान्यायवादी को अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? अटॉर्नी जनरल। तो ये प्रीवियस ईयर के पेपर में पूछा गया था, जो आपके पारिभाषिक शब्दावली के अंतर्गत है ना, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है देखिए, भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? तो ये संसद के द्वारा या संसद के दोनों सदनों के द्वारा होता है। विकल्प नंबर तीन सही उत्तर होगा। आखिरी जो प्रश्न है आज का देखिए, भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी? देखिए भारत में जो सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी ये हुई थी राजस्थान में। कब हुई थी ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो ये थे दोस्तों 130 प्रश्न, पूरे के पूरे आपके पैटर्न के आधार पर ही रखे गए थे। इन प्रश्नों में अगर आपको लगता है कि कुछ एक प्रश्न मुझसे गलत हो गए हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।